सिंग्रॉली के बिंदुल संकूल के सरकार स्कूल में शिक्षक के शराब पीने का वीडियो सामने आया है। ग्रामिनों ने टीचर की पोल खोलने के लिए वीडियो बनाया और उसे पूछताज की। इस दौरान टीचर ने भी माना कि वह शराब पीकर आया है। अकसर सरकारी स्कूलों में सिक्षकों के शराब के नशे में दुथ होकर आने के वीडियो सामने आते रहते हैं। इस बार सिंग्रॉली जिले के पूर्व माध्यमिक विद्याले कमई का वीडियो सामने आया है जिसमें एक सिक्षक नशे में जुमते हुए दिखाई दे रहा है। ग्रामीडों ने अध्यापक का नशे में धुत होकर क्लास में पहुँचने का वीडियो बना लिया। वीडियो में नजर आ रहा है कि टीचर राम प्रताप रावत से एक शक्स पूछताच कर रहा है जिस पर सिक्षक ने भी हामी भरी और कहा कि वह रोज नहीं पीता है। बता दे कि जिले में सिक्षकों की नशे में धुतो कर स्कूल पहुचने का या कोई पहला मामला नहीं है। इसके पहले भी इस तरह की घटनाए हो चुकी है। महीं वीडियो सामने आने के बाद जिला सिक्षाधिकारी एबी सिंग ने कहा कि इस मामले की जाँच करा कर सिक्षक के विरुद्ध कारवाही की जाएगी। आप देख रहे हैं दखल न्यूज।